Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Class 4 की Hindi Workbook Chapter 13 hudhud. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अभी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। सही कारण पर ठीक का चिन्ह लगाओ। तो देखिए, बादशाह ने गिद्धों से क्या सहायता मांगी? तो क्या सहायता मांगी थी? तो सही पे आपको टिक लगाना है, ठीक है। तो पहला है कि धूप से परेशान बादशाह ने गिद्धों से कहा कि वे उनके लिए पानी ला दे। तो ये भी गलत है। ये धूप से परेशान बादशाह ने गिद्धों से कहा कि वे अपने पंखों से उसके सिर पर छाया कर दे, ठीक है। तो ये वाला सही है, इसमें हम टिक लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद है कि हुदहुद को हजामिन चिड़िया क्यों कहा जाता है? तो क्यों कहा जाता है? हुदहुद हजाम के घर पर रहती है, या हुदहुद का काम हजामत बनाने का है, या फिर हुदहुद की चोंच नाखून काटने वाली नहरनी से मिलती है। तो क्या होगा? ये वाला हो जाएगा तीसरा नंबर, ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। इसके बाद है हुदहुद को पदुबया के नाम से क्यों पुकारा जाता है? धूप में कीड़ा ढूंढने के कारण, बया चिड़िया की तरह लगने के कारण, दूब घास में रहने के कारण। तो क्या हो जाएगा? धूप में कीड़ा ढूंढने के कारण इसे पदुबया के नाम से पुकारा जाता है। तो इसमें हम टिक लगाएंगे। उसके बाद है कि हुदहुद को लोग पालतू क्यों नहीं बनाना चाहते? क्योंकि हुदहुद बहुत गंदा रहता है, हुदहुद अपनी सुंदरता के लिए मशहूर है, या हुदहुद की बोली में मिठास नहीं है। तो क्या होगा? हुदहुद की बोली में मिठास नहीं है, इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है कि सोने की कलगी हुदहुद के लिए परेशानी का कारण कैसे बनी? सोने की कलगी बहुत भारी थी, सोने की कलगी के कारण अन्य पक्षी उनसे जलने लगे, या फिर सोने के लालच में लोग उनका शिकार करने लगे। तो क्या हो जाएगा? सोने के लालच में लोग उनका शिकार करने लगे। तो इसमें हम टिक लगाएंगे। तो इसी तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है पाठ के आधार पर हुदहुद के बारे में लिखो, ठीक है। तो पाठ के आधार पे ही लिखना है। हुदहुद का शरीर कैसा होता है? तो हुदहुद का सारा शरीर रंग बिरंगा और चटकीला होता है। पंख काले काले होते हैं जिन पर मोटी सफ़ेद धारियाँ बनी होती है, ठीक है। उसके बाद है कि हुदहुद के सिर की कलगी। तो हुदहुद के शरीर का सबसे सुंदर भाग इसके सिर की कलगी होती है। हुदहुद की चोंच, चोंच के बारे में लिखना है। तो हुदहुद की चोंच पतली, लंबी तथा तीखी होती है। हुदहुद की बोली, अब बोली कैसी होती है? तो हुदहुद की बोली में बिल्कुल भी मिठास नहीं होती है। हुदहुद की भोजन संबंधी आदतें, हुदहुद कीड़ा खाते हैं। अंडे देने के बाद हुदहुद अंडों पर बैठी रहती है। नर ही खाना लाकर मादा को खिला देता है, ठीक है।
उसके बाद है कि हुदहुद के अन्य प्रचलित नाम। अब कौन कौन से अन्य प्रचलित नाम हैं? तो हुदहुद को पदुबया, शाह सुलेमान और हजामिन चिड़िया भी कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरह से इसे लिखेंगे। उसके बाद है कि अपने मित्र सहेली को सफाई के महत्व के बारे में बताते हुए पत्र लिखो। ठीक है, तो इसके लिए पत्र लिखना है। जो सफाई का महत्व होता है, क्या महत्व होता है, हमें क्यों साफ सुथरा रखना चाहिए, इसका क्या महत्व होता है, इसके बारे में पत्र लिखना है। ठीक है, तो लिख देंगे, ये आप खुद करेंगे। उसके बाद है वाक्य पूरे करो। किसी भी तरह की आवाज़ सुनते ही हुदहुद चौकन्ना होकर कलगी को फैला देता है। सुलेमान बादशाह आकाश में चलने वाले अपने उड़न खटोले पर बैठकर कहीं जा रहे थे। हुदहुदों के सरदार ने अपने दल के सभी हुदहुदों को इकट्ठा करके बादशाह सुलेमान के ऊपर छाया कर दी। ठीक है, उसके बाद है सुलेमान ने हुदहुदों के सरदार की प्रार्थना स्वीकार कर ली। मादा हुदहुद तीन से दस तक अंडे देती है। संसार के विख्यात पक्षियों में से एक है हुदहुद। ठीक है, तो इस तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षिप्त उत्तर लिखो। ठीक है, संक्षिप्त यानी कि बहुत ही छोटा उत्तर देना है। ठीक है, तो इसमें देखिए हुदहुद के शरीर का सबसे सुंदर भाग कौन सा है? तो सबसे सुंदर भाग कौन सा है? हुदहुद की कलगी। ठीक है, उसके बाद है कि उड़न खटोले पर बैठकर कौन जा रहा था? तो उड़न खटोले पर बैठकर बादशाह सुलेमान जा रहे थे। सुलेमान ने किस किस से मदद मांगी? तो गिद्धों से और हुदहुदों से। ठीक है, उसके बाद है कि हुदहुदों के सरदार ने बादशाह सुलेमान से क्या वरदान मांगा? तो हुदहुदों के सरदार ने बादशाह सुलेमान से सोने की कलगी का वरदान मांगा। हुदहुद के अंडों को कौन सेता है? तो मादा हुदहुद अंडों को सेती है। ठीक है, तो इस तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है कि मान लो बादशाह सुलेमान तुमसे प्रसन्न हो जाए, तुम उनसे क्या वर मांगोगे? तो क्या वर मांगोगे? ठीक है, तो ये आप अपने विचार से लिखेंगे कि आप आप पर अगर बादशाह सुलेमान अगर प्रसन्न हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं, तो आपके मन में जो भी वर है कि आपका इच्छा है कि हम ये वर वरदान मांगेंगे, तो आप क्या मांगना चाहेंगे, तो वो आपको लिखना है। ठीक है, तो ये आप अपने हिसाब से लिखेंगे। इसके बाद है कि नीचे दिए गए शब्दों के दो या दो से अधिक अर्थ हैं, शब्दों के अर्थ जानो और उनसे वाक्य बनाओ। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बनाना है इसका।
पर, पर का क्या हो जाएगा? हम बाजार जा रहे थे पर बारिश शुरू हो गई, ठीक है। और दूसरा क्या हो जाएगा? पर का चिड़िया अपने पर के बिना उड़ नहीं सकती, ठीक है। तो दोनों का अलग अलग अर्थ है, ठीक है। पर मीन्स हो गया पंख, ठीक है, और पर मीन्स, ठीक है, पर मीन्स हो गया किंतु या लेकिन, ठीक है। इसके बाद है वर, तो वर का देखिए, राजा राजा दशरथ राजा दशरथ ने रानी कैकेयी को दो वर दिए थे, ठीक है, ठीक है। और दूसरा देखिए वर, उसका उसका वर बहुत अच्छा है, ठीक है। तो दोनों का अलग अलग अर्थ होता है। एक वर का अर्थ हो जाता है कि वरदान देना, ठीक है, वरदान। तो राजा दशरथ ने रानी कैकेयी को दो वर दिए थे, तो ये तो हो गया वरदान। और दूसरा वर मीन्स होता है दूल्हा, ठीक है, उसका वर बहुत अच्छा है। उसके बाद देखिए भेंट, तो मेरे दोस्त ने मुझे एक भेंट दी, तो क्या होता है? भेंट मीन्स होता है उपहार, गिफ्ट देना, तोहफा, ठीक है। और भेंट, एक भेंट मीन्स होता है कि आज मेरी मेरे मित्र से भेंट हुई, तो भेंट मीन्स होता है मुलाकात होना, ठीक है। इसके बाद है फल, तो यह बहुत मीठा फल है, ठीक है। तो मीठा फल है, तो मीठा होता है कि एक तो उसका बता रहा है कि ये मीठा है, ठीक है। और दूसरा फल क्या हो गया? यह तुम्हारे कर्मों का फल है, तो एक रिजल्ट जो होता है, परिणाम, ये हो गया। उसके बाद देखिए, तो ये दोनों में क्या अंतर हो गया? एक फल तो हो गया कि फल जो हम लोग फल जो खाने वाला फल होता है, फ्रूट्स जो होते हैं उसे कहते हैं, और दूसरा फल हो गया रिजल्ट, जो परिणाम होता है उसे कहते हैं। उसके बाद है सोना, तो यह तो असली सोना है। दूसरा यह तो सोने जा रहा है। तो देखिए एक तो सोना हो गया, धातु हो गया, ठीक है, जो गोल्ड होता है वो सोना हो गया, और एक तो सोना हो गया जो सोने जा रहा है, ठीक है, यानी कि सोना। तो ये हो गया, दोनों का अर्थ अलग अलग है। तो इस तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है अपने घर के आसपास दिखाई दिए जाने वाले किन्हीं छह पक्षियों के नाम लिखो। तो छह पक्षियाँ, आप बहुत सारे पक्षी देखते होंगे कि आपके घर के आसपास रहते हैं, ठीक है, तो उनमें से आप छह का नाम लिख सकते हैं। तो जैसे कि आप देखते होंगे गौरैया, बुलबुल, कबूतर, कौवा, मैना, हुदहुद, ये सारे पक्षी को आप अपने घर के आसपास ही देखते होंगे। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है कि नीचे दिए गए शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखो, ठीक है। तो पर्यायवाची शब्द लिखना है। तो बदन, तो बदन का क्या हो जाएगा? देह या शरीर। इसके बाद बादशाह, तो बादशाह का पर्यायवाची हो जाएगा राजा, नरेश। वंश यानी कि पीढ़ी और खानदान। पक्षी का हो जाएगा चिड़िया और परिंदा। प्रार्थना का विनती और पूजा।
ठीक है, तो इस तरह से इसे बनाएंगे। उसके बाद है कि हुदहुद पक्षी का चित्र नीचे दिया है, इसे देखकर दूसरा चित्र बनाओ, पाठ के आधार पर चित्र में रंग भी भरो। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये चित्र दिया गया है हुदहुद का, तो ये इसे देख के आपको दूसरा चित्र यहाँ पे बनाना है। ठीक है, ये जो खाली जगह है यहाँ पे बनाना है इसे ही देख के, और इसमें आपको रंग भी भरना है। ठीक है, तो ये आप खुद बनाएंगे। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और आपको जहां कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.